नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। कैंसर से बचना चाहते हैं तो आज ही रसोई से दूर कर दी ये चार चीज़ें, वरना बाद में ज़िंदगी भर रहेगा पछतावा। दोस्तों, कैंसर बीमारी का दुनिया में आज भी ऐसा खौफ है, जो भी इसे सुनता है वह सहम जाता है। अगर आप इस जानलेवा बीमारी की चपेट में नहीं आना चाहते तो अपनी रसोई से ये चार चीज़ें आज ही बाहर कर दें। कैंसर की बीमारी तेज़ी से दुनिया में अपना कहर ढाती जा रही है। इस बीमारी से निपटने के लिए कई तरह के इलाज विकसित हो चुके हैं। इसके बावजूद कैंसर का नाम सुनते ही आज भी सभी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जब भी किसी को कैंसर के लक्षणों के बारे में बताया जाता है तो पूरा परिवार डर के साए में जीने लगता है। आज हम आपको रसोई में इस्तेमाल होने वाली उन चीज़ों के बारे में बताएंगे जो कि कैंसर बीमारी का बड़ा कारण बनती है। अगर आपके घर में ये चीज़ें हैं तो इन्हें जल्द से जल्द हमेशा के लिए विदा कर दे, वरना आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। किचन में ये सामान बन सकते हैं कैंसर का कारण। डिब्बों में रखे हुए पुराने मसाले। कई लोग दो तीन महीने के मसाले एक साथ खरीद कर रसोई में रख लेते हैं, लेकिन वे उन मसालों को पूरी तरह से यूज नहीं कर पाते, जिसके चलते वे रखे रखे ख़राब होने लगते हैं। ऐसे ख़राब मसालों को सब्जी में मिलाने से वे फूड पॉइजनिंग का सबब बन जाते हैं, जिसके बाद कैंसर भी हो सकता है। इसीलिए हो सके तो जितनी ज़रूरत हो उतने ही मसाले खरीद कर रसोई में रखें, उससे ज़्यादा नहीं। टी बैग्स का सेवन भी है नुकसानदायक। उनमें एक पीसीबी, फूड ग्रेड नायलॉन और नैनो प्लास्टिक होती है। जब उन टी बैग्स को गर्म पानी में डुबाया जाता है तो वे तीनों यौगिक टूटने लगते हैं, जिसकी वजह से उनमें कार्सिनोजेन नामक एक पदार्थ सक्रिय हो जाता है, जो बाद में कैंसर का कारण बन सकता है। इसीलिए टी बैग्स का इस्तेमाल कम से कम करें। नॉन स्टिक बर्तनों में खतरनाक केमिकल। रसोई में मौजूद कई नॉन स्टिक बर्तन केमिकल का इस्तेमाल करके बनाए जाते हैं। ऐसे केमिकल को परफ्लूऑक्टेन सल्फेट कहा जाता है। ऐसे केमिकल शैम्पू, वाटरप्रूफ कपड़ों, सफाई के उत्पादनों और नॉन स्टिक कुकवेयर में पाए जाते हैं। ऐसे बर्तनों में भोजन बनाने से धीरे धीरे ये केमिकल आपके शरीर में प्रवेश करते रहते हैं, जिससे कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। कैंसर को बढ़ाते हैं प्लास्टिक लंच बॉक्स। प्लास्टिक को सख्त करने के लिए उसमें बिस्फेनॉल ए यानी कि बीपीए नाम के केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है। प्लास्टिक के लंच बॉक्स और दूसरे किचन टूल्स भी इसी रसायन के इस्तेमाल से तैयार किए जाते हैं। जब आप इन बर्तनों में मौजूद सब्जी को गर्म करते हैं तो वह रसायन भी घुलकर प्लास्टिक में मिक्स होने लगता है, जिससे कैंसर का खतरा धीरे धीरे बढ़ता रहता है। इससे आप ऐसे इसीलिए आप ऐसे प्लास्टिक बर्तनों से दूरी बना ले तो ठीक रहेगा। दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।